हेलो दोस्तों, Ssc gk gyan में आप लोगों का स्वागत है। मैं आपके लिए hundred most important current affairs लाया हूँ, जो railway, SSC JE, UP triple S C JE, UP triple S C, S S C, C D S, C D S इत्यादि एग्जामों में में आता है, जो आपके लिए ये हंड्रेड मोस्ट इम्पॉर्टेंट question आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होगा। और आइए दोस्तों, हम अब स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, चौदह मार्च 2020 को किसे सीमा सुरक्षा बल का महानिदेशक का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है? तो आपका राइट आंसर होगा एस एस देसवाल। दोस्तों, जिस प्रश्न का आंसर आपको पता हो उसके बारे में करें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, और जिस question पे डाउट हो उस question को भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। चलते हैं अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर दो, शोधकर्ताओं ने इनमें से किस संस्था से ऐसी सामग्री विकसित की है जो पानी से ऊर्जा का उत्पादन कर सकती है? इस question का राइट आंसर होगा ए, आई I T गुवाहाटी। अगले प्रश्न पर चलते हैं हम। जनवरी 2020 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राज्यों को कृषि कर्मण पुरस्कार और प्रशंसा पुरस्कार वितरित किए हैं। इसका राइट आंसर होगा कर्नाटक। इसका राइट आंसर कर्नाटक। अगले प्रश्न पर चलते हैं। इसरो छोटे उपग्रह प्रक्षेपण वाहनों को लॉन्च करने के लिए विशेष रूप से एक दूसरा लॉन्च पोर्ट कहाँ स्थापित करेगा? तो इसका राइट आंसर होगा बी, अर्थात तमिलनाडु। अगले प्रश्न पे चलते हैं दोस्तों। किस राज्य ने एक जनवरी 2020 से पूरे राज्य में इनर लाइन परमिट शासन लागू किया? तो दोस्तों, इसका राइट आंसर होगा मणिपुर। ये सब प्रश्न प्रत्येक exam के लिए बहुत वेरी इंपॉर्टेंट है, आप इन सब प्रश्नों को याद रखें। अगला प्रश्न, जनवरी 2020 में जोरान जेव ने अपना इस्तीफा सौंप दिया, वह किस देश के प्रधानमंत्री थे? तो आपका इसका राइट आंसर होगा ए, अर्थात मोंटेनिग्रो। मोंटेनिग्रो। चलते हैं आगे। प्रश्न सात, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने जनवरी 2020 में लक्षद्वीप के पहले सुपर स्पेशलिटी अस्पताल की आधारशिला कहाँ रखी?
इसका राइट आंसर सी अर्थात कवरत्ती। आगे बढ़ते हैं। प्रश्न आठ, इसरो ने घोषणा की है कि इसका उद्देश्य अंतरिक्ष संचार उद्देश्यों के लिए अपनी खुद की उपग्रह जोड़ी लॉन्च करना है, जिसे I D R S S कहा जाता है। I D R S S में आर क्या है? आर किसको डिनोट करता है? आर रिले को डिनोट करता है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना किस वर्ष शुरू की गई थी? दोस्तों इसका राइट आंसर सी होगा, अर्थात 2016। 2016 में प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना शुरू की गई थी। अगले प्रश्न पर चलते हैं हम। जनवरी 2020 में आरबीआई के डिप्टी गवर्नर के रूप में किसे नियुक्त किया गया? इसका राइट आंसर है माइकल देवव्रत पात्रा। माइकल देवव्रत पात्रा है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। निम्न में से किस सॉरी निम्न में से किसे उनतीसवें सरस्वती सम्मान से सम्मानित किया गया? इसका राइट आंसर होगा वासुदेव मूवी वासुदेव मूवी को। अगले प्रश्न, जनवरी 2020 में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने राज्य में सातवीं आर्थिक जनगणना प्रक्रिया शुरू की? इसका राज्य इसका राइट आंसर गुजरात। दोस्तों, आपको ये वीडियो पसंद पड़े तो इसको लाइक, शेयर और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। और जिन प्रश्नों में डाउट हो उन्हें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और अपना आंसर, जिस प्रश्न का आंसर आता हो उसे कमेंट बॉक्स में लिखें। चलते हैं अगले प्रश्न पे। जनवरी 2020 में मिखाइल मिशुस्टिन को निम्नलिखित में से किस देश का प्रधानमंत्री चुना गया? तो इसका राइट आंसर होगा रूस, अर्थात बी वाला ऑप्शन सही है। अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। प्रश्न चौदह है, जनवरी 2020 में कौन भारतीय सेना के उप प्रमुख के रूप में कार्यभार संभालेगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर इसके सैनी है, अर्थात सी ऑप्शन सही है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। नीति आयोग ने 17 जनवरी 2020 को किस केंद्र शासित प्रदेश के साथ समझौता ज्ञापन में प्रवेश किया? इसका राइट आंसर होगा ये, अर्थात जम्मू कश्मीर। अगले प्रश्न पे हम चलते हैं दोस्तों। ये आप लोगों के लिए जो hundred most important current affairs है, इसको कम समय में अधिक से अधिक क्वेश्चन का रिवीजन कर रहे हैं। तो अगले प्रश्न पे चलते हैं। प्रश्न सोलह, हाल ही में शमशेर सिंह सुरजेवाला का निधन हो गया, वह निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से संबंधित हैं? इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर ए होगा, अर्थात राजनीति से संबंधित है।
अगले प्रश्न पे चलते हैं दोस्तों। दुनिया के सबसे छोटे आदमी खगेंद्र थापा मागर का जनवरी 2020 में निधन हो गया। उनकी लंबाई कितनी थी? तो उनकी लंबाई थी sixty seven sixty seven point zero eight centimetre, अर्थात सी वाला ऑप्शन करेक्ट है। अगले प्रश्न पे हम बढ़ते हैं। प्रश्न अट्ठारह है, मुख्यमंत्री कृषक दुर्घटना कल्याण योजना किस राज्य ने शुरू की है? इसका राइट आंसर दोस्तों आप बताएँगे। इसका राइट आंसर होगा बी, अर्थात उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश ने कृषक दुर्घटना कल्याण योजना शुरू की है। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं दोस्तों। जिन प्रश्नों को उत्तर यदि आपको पता है उन प्रश्नों का उत्तर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। तो अगले प्रश्न पे हम चलते हैं दोस्तों। प्रश्न नंबर उन्नीस है कि राज्य के सभी स्कूलों में मराठी भाषा पढ़ाना अनिवार्य करने के लिए महाराष्ट्र सरकार किसके लिए कानून बनाएगी? तो इसका राइट आंसर होगा कक्षा एक से दस तक। महाराष्ट्र सरकार कक्षा एक से दस तक के छात्रों के लिए मराठी भाषा अनिवार्य कर दिया है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे। 2020 में विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी एक नए सामाजिक गतिशीलता सूचकांक पर भारत का रैंक क्या है? तो इसका राइट आंसर दोस्तों आप बताएँगे छिहत्तर, अर्थात डी ऑप्शन। गतिशीलता सूचकांक में भारत का रैंक 76 है। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं हम। प्रश्न नंबर 21, किस बैंक ने जनवरी 2020 में अपने एटीएम में कार्डलेस कैश विड्रॉल सुविधा शुरू करने की घोषणा की है? तो उस बैंक का नाम बताना है जिसने कार्डलेस कैश विड्रॉल सुविधा शुरू की है। तो उस बैंक का नाम है आईसीआईसीआई बैंक, अर्थात बी ऑप्शन इसका करेक्ट है। आईसीआईसीआई बैंक ने आईसीआईसीआई बैंक ने कार्डलेस कैश विड्रॉल सुविधा शुरू की है। अगले प्रश्न पे हम बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर 22 है, जनवरी 2020 में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने प्रधानमंत्री बाल पुरस्कार 2020 प्रस्तुत किया। निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से संबंधित है? तो ये संबंधित है नवाचार, विद्वतापूर्ण उपलब्धियाँ, समाज सेवा, अर्थात इसका राइट आंसर होगा ये सभी, अर्थात डी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं दोस्तों। प्रश्न नंबर तेईस है, जनवरी 2020 में शुरू किए गए एक भारत श्रेष्ठ भारत कार्यक्रम एक महोत्सव के रूप में किस राज्य में दो दिवसीय ओडिशा महोत्सव शुरू हुआ? प्रश्न नंबर तेईस का आंसर दोस्तों आप बताएँगे क्या होगा। तो आप लोगों को बताना है कि एक भारत श्रेष्ठ भारत कार्यक्रम किस राज्य सरकार द्वारा चलाई गई है? तो उसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी गुजरात। गुजरात द्वारा एक भारत श्रेष्ठ कार्यक्रम को चलाया गया। अगला प्रश्न है, जनवरी 2020 में मेट्रो रेल यात्रियों के लिए निम्नलिखित में से किसने रेड बस कारपूल का बस चलाया शुरू किया चलाया शुरू किया? इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा सी, अर्थात हैदरा हैदराबाद मेट्रो रेल लिमिटेड। अगले प्रश्न प्रश्न नंबर 25, जनवरी 2020 में कैटरीना साकेलारोपोलो किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति के रूप में चुना गया, चुनी गई? सॉरी दोस्तों, यहाँ पे होगा आपका चुनी गई, थोड़ा सा मिस्टेक हो, टाइपिंग करने में मिस्टेक हो गया, तो चुनी गई। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? पच्चीस का, पच्चीस का होगा सी ऑप्शन। पच्चीस का राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? सी, अर्थात यूनान। यूनान देश जो है वहाँ के कैटरीना साकेलारोपोलो देश की पहला महिला राष्ट्रपति बनी है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। निम्नलिखित में से किसने नए कोरोना वायरस को वायरस को चीन में आपातकाल घोषित किया था? इसका राइट आंसर बताना है, जो इसमें एक महामारी के रूप में सबके सामने है। तो चीन में आपातकाल की घोषणा किसने की थी? इसका राइट आंसर होगा विश्व स्वास्थ्य संगठन, अर्थात बी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। अगले प्रश्न पर चलते हैं दोस्तों, यूरोपीय परिषद के अध्यक्ष कौन हैं? तो आपको बताना है यूरोपीय परिषद के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो इसका राइट आंसर होगा चार्ल्स मिशेल, अर्थात बी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं दोस्तों, केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री कौन है वर्तमान में? तो वर्तमान में बताना है कि केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री कौन है। इसका राइट आंसर होगा डी वाला ऑप्शन, अर्थात नितिन नितिन गडकरी। नितिन गडकरी जो हैं केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री हैं। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं दोस्तों हम, इकहत्तरवें गणतंत्र दिवस के अवसर पर वर्ष 2020 के कितने पद्म पुरस्कार की घोषणा की गई थी? तो ये आपका राइट आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर एक सौ इकतालीस, अर्थात डी वाला ऑप्शन करेक्ट है। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं दोस्तों, ये आपका एक रिवीजन के तौर पे हंड्रेड मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से किसे 2020 के लिए भारत सरकार द्वारा पद्म पुरस्कार के लिए नामित किया गया था? तो सैयद मुअज्जम अली, इनामुल हक, अब्दुल हमीद या डी वाला ऑप्शन एक और दो, दोनों। इसमें से कौन सा करेक्ट आंसर होगा दोस्तों? इसमें करेक्ट आंसर होगा डी ऑप्शन, एक और दो जो दोनों करेक्ट हैं। अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं दोस्तों, जनवरी 2020 में मार्जन सर एक ने अपने इस्तीफा की घोषणा की, वह निम्नलिखित में किस देश की प्रधानमंत्री हैं? इसमें बताना है दोस्तों, तो इसका right answer C Slovenia. Slovenia के क्या थे?
प्रधानमंत्री थे। अगला प्रश्न पर चलते हैं दोस्तों, ये रिवीजन के तौर पे है दोस्तों, इसलिए इसका एक्सप्लेनेशन नहीं कर रहे हैं, बस ये आपका एक टेस्ट के रूप में है कि आप टेस्ट दें और अपने आप को आके कितने प्रश्न करेक्ट हो रहे हैं। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं दोस्तों। जनवरी 2020 में सरकार ने ऋण में डूबे एयर इंडिया में कितने प्रतिशत हिस्सेदारी की बिक्री की घोषणा की है? तो आपका राइट आंसर ये होगा हंड्रेड प्रतिशत। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं दोस्तों। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस द्वारा किस देश को, सॉरी दोस्तों, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस द्वारा किस शब्द को ऑक्सफोर्ड हिंदी शब्द 2019 नामित किया गया था? तो उस शब्द का, उस शब्द जो ऑक्सफोर्ड ने हिंदी शब्द 2019 नामित किया है तो उसका राइट आंसर बी अर्थात संविधान। संविधान शब्द को हिंदी शब्द नामित किया गया था ऑक्सफोर्ड के द्वारा। चौंतीसवें क्वेश्चन पर चलते हैं। प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के तहत आवास के उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए केंद्र सरकार का लक्ष्य किस वर्ष तक है? किस वर्ष तक आवास योजना को पूरा करेंगे? तो उसका राइट आंसर होगा 2022, 2022 तक। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं दोस्तों। प्रश्न नंबर थर्टी फाइव, फरवरी 2020 में फरीदाबाद में आयोजित चौंतीसवें सूरजकुंड अंतर्राष्ट्रीय हस्तशिल्प मेले का विषय राज्य निम्न में से कौन सा होगा? उसका राइट आंसर क्या है दोस्तों? हिमाचल प्रदेश। क्या है दोस्तों? हिमाचल प्रदेश। पैंतीस का राइट आंसर डी अर्थात हिमाचल प्रदेश। अगले प्रश्न पे, दुनिया में कहीं भी पेशेवर फुटबॉल बनने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? पेशेवर, दुनिया की पह दुनिया में कहीं भी पेशेवर फुटबॉल बनने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा? बाला देवी, अर्थात राइट आंसर बी बाला देवी है। अगले प्रश्न बढ़ते हैं दोस्तों, प्रश्न नंबर सैंतीस, किस देश ने फरवरी 2020 में हॉर्न ऑफ अफ्रीका में टिड्डे के संक्रमण के बाद राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की थी? तो प्रश्न नंबर सैंतीस का राइट आंसर होगा दोस्तों, इसका राइट आंसर क्या होगा? सोमालिया, अर्थात डी ऑप्शन करेक्ट होगा। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। फरवरी 2020 में बांग्लादेश के प्रधानमंत्री शेख हसीना ने महीने भर चलने वाले एकुशे पुस्तक मेले का उद्घाटन कहाँ किया? तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर ढाका। ढाका इसका बांग्लादेश का प्रधानमंत्री शेख हसीना का राइट आंसर ढाका होगा। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं दोस्तों, प्रश्न नंबर थर्टी नाइन, निम्नलिखित में से किसने फरवरी 2020 में राष्ट्रीय भवन का वार्षिक उदय उदयनोत्सव शुरू किया? इसका राइट आंसर रामनाथ कोविंद, अर्थात ए ऑप्शन करेक्ट होगा। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं दोस्तों, फरवरी 2020 में पहली भारतीय अफ्रीका रक्षा सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था? इसके बारे में बताना है दोस्तों। इसका राइट आंसर क्या होगा?
आप लोगों को बताना है तो इसका राइट आंसर डी होगा, अर्थात लखनऊ। फोर्टी वन ई गवर्नेंस 2020 पर राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? इसका राइट आंसर होगा ए, अर्थात नई दिल्ली। कहाँ पे होगा दोस्तों? सॉरी, इसका राइट आंसर होगा मुंबई। सॉरी दोस्तों, इसका राइट आंसर क्या होगा? मुंबई। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं दोस्तों। फरवरी 2020 में दक्षिण अमेरिका की सबसे ऊंची चोटी माउंट एकांगुआ, सॉरी दोस्तों यहाँ पे टाइपिंग मिस्टेक मिस्टेक है, एकांगुआ होगा ए कांगुआ, एकांगुआ, सॉरी दोस्तों एकांगुआ। दक्षिण अमेरिका की सबसे ऊंची चोटी कौन सी? एकांगुआ पर पहुंचने वाली दुनिया की सबसे कम उम्र की लड़की कौन है? तो इसका राइट राइट आंसर आप लोगों को बताना है। तो इसका राइट आंसर होगा बी काम्या कार्तिकेयन। इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? काम्या कार्तिकेयन। अगले प्रश्न पर चलते हैं दोस्तों। फरवरी 2020 में सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने सभी राज्यों को किसके तहत अधिसूचित नियमों के अनुसार वाहन पंजीकरण की प्रणालियों को लागू करने के लिए एक सलाह जारी की है? तो प्रश्न नंबर 43 का राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर होगा डी, केंद्रीय मोटर वाहन अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठासी। अगले प्रश्न पर चलते हैं दोस्तों। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री वाई एस के मुख्यमंत्री जगनमोहन रेड्डी ने फरवरी 2020 में पहला दिशा पुलिस स्टेशन कहाँ लॉन्च किया? कि इसका राइट आंसर दोस्तों आप लोगों को बताना है क्या होगा? सी, राजेंद्र महेंद्र वरम। अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं आगे दोस्तों। भारत किस देश के साथ संयुक्त सैन्य अभ्यास अजय वॉरियर 2020 के पांचवें संस्करण का आयोजन करेगा? पैंतालीस, फोर्टी फाइव का राइट आंसर होगा यूके। अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं दोस्तों। कम होते जा रहे जलस्तर को सुधारने के लिए किस राज्य ने फरवरी 2000 में भूजल अधिनियम 2020 को मंजूरी दी है? किस राज्य सरकार ने? तो इसका राइट आंसर होगा 46 का बी, यूपी, उत्तर प्रदेश, अर्थात यू उत्तर प्रदेश। अगले प्रश्न पे, पुर्तगाल के राष्ट्रपति कौन है? वर्तमान में पुर्तगाल के राष्ट्रपति कौन है? इसका राइट आंसर होगा बी, मार्सेलो मेलो डिसूजा। अगले प्रश्न 48, फरवरी 2020 में इस्पात मंत्रालय भारतीय उद्योग परिसंघ के सहयोग से कहा एक कार्यशाला आयोजित करने वाला है? इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों?
तो इसमें चार ऑप्शन है, पुणे, नई दिल्ली, मुंबई, हैदराबाद। इसमें राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? इसमें राइट आंसर होगा नई दिल्ली। अगले प्रश्न पढ़ते हैं। इसरो की नवगठित वाणिज्यिक इकाई न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड अध्यक्ष कौन बने हैं? यानी एन एस आई एल के न्यू अध्यक्ष कौन है, इसके बारे में बताना है दोस्तों। इसका राइट आंसर होगा जी नारायण। कौन होगा? जी नारायण। अगले प्रश्न पे चलते हैं दोस्तों। फरवरी 2020 में बैडमिंटन एशिया टीम चैंपियनशिप कहाँ आयोजित की गई? यानी बैडमिंटन एशिया टीम चैंपियनशिप कहाँ आयोजित की गई? इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा मनीला, फिलीपींस की राजधानी मनीला। फरवरी 2020 में इंदिरा गांधी एथलेटिक स्टेडियम गुवाहाटी असम में आयोजित पैंसठवें फिल्म फेयर अवार्ड से फिल्म फेयर अवार्ड से निम्न में से किस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार दिया गया है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? 51 का 51 का राइट आंसर होगा ए, गली बॉय। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं दोस्तों। 2021 जूनियर पुरुष हॉकी विश्व कप की मेजबानी कौन सा देश करेगा? जूनियर पुरुष हॉकी विश्व कप की मेजबानी कौन सा देश करेगा दोस्तों? इसका राइट आंसर होगा भारत, अर्थात सी ऑप्शन करेक्ट होगा। अगले प्रश्न पे चलते हैं। 53 लोकप्रिय सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म इंस्टाग्राम पर 50 मिलियन फॉलोअर्स पाने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? तो आप इसका राइट आंसर बताएँ दोस्तों। इसका राइट आंसर होगा विराट कोहली। किस देश में स्वतंत्र चुनाव आयोग ने घोषणा की है कि अशरफ गनी ने देश के राष्ट्रपति के रूप में दूसरा कार्यकाल जीता? तो इसका राष्ट्र इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? अफगानिस्तान, अर्थात सी। अगले प्रश्न पे चलते हैं। प्रश्न पचपन, फरवरी 2020 में नई दिल्ली में एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में सत्तासी किलोग्राम वर्ग के फाइनल में किसने स्वर्ण पदक जीता? तो पचपन का राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? पचपन का राइट आंसर होगा सुनील कुमार। अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस 2020 के विषय वस्तु क्या है? तो छप्पन छप्पन का राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? लैंग्वेज विदाउट बॉर्डर्स। अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस का थीम लैंग्वेज विदाउट बॉर्डर्स। अगले प्रश्न पे चलते हैं। किस देश ने 600 किलोमीटर की सीमा के साथ हवा में प्रक्षेपित परमाणु सक्षम cruise missile R A A D second का फसल उड़ान सफल उड़ान परीक्षण किया? किसने किया?
इसका राइट आंसर होगा पाकिस्तान। पाकिस्तान ने सफल परीक्षण किया। अगले प्रश्न प्रश्न भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण जीएसआई ने उत्तर प्रदेश के सोनभद्र ज़िले में लगभग कितने सोने, कितने सौ टन के भंडार खोज की? सॉरी दोस्तों, सोने, कितने टन सोने की भंडार की खोज की थी? यहाँ थोड़ा सा मिस्टेक है दोस्तों। इसका राइट आंसर क्या होगा? अंठावन का तीन हज़ार टन। कितना होगा? तीन हज़ार टन। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। न्यूजीलैंड का कौन सा बल्लेबाज क्रिकेट ने तीनों प्रारूपों में सौ मैच खेलने वाला दुनिया का पहला खिलाड़ी बन गया है? तो इसका राइट आंसर दोस्तों बताएँगे आप। तो इसका राइट आंसर होगा डी, रास टेलर। कौन सा है? सॉरी दोस्तों, इसका राइट आंसर क्या होगा? रास टेलर। अगले प्रश्न पर चलते हैं। 20 फरवरी 2020 को इनमें से किस देश ने प्रधानमंत्री से इस्तीफा 20 फरवरी 2020 को इनमें से किस देश के जो प्रधानमंत्री थे इस्तीफा दिया है? तो प्रश्न साठ का आंसर होगा आयरिश। आयरिश के प्रधानमंत्री ने इस्तीफा दिया है। केंद्र सरकार ने बी ट्वेंटी ट्वेंटी मॉडल तैयार किया। यह निम्नलिखित में से किस मिशन से संबंधित है? इसका राइट आंसर ये होगा अंत्योदय अन्न योजना। अगले प्रश्न पर चलते हैं। देहरादून और नई दिल्ली के बीच का एलिवेटेड एक्सप्रेस वे दोनों शहरों के बीच की दूरी को कितने किलोमीटर तक कम कर देगा? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों 180 किलोमीटर, डी ऑप्शन। फरवरी 2020 में खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स कहाँ आयोजित किया जा रहा है? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों उड़ीसा। उड़ीसा में आयोजित किया जा रहा है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। विश्व गैर सरकारी संगठन दिवस पूरे विश्व में कब मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों सत्ताईस फरवरी। क्या होगा दोस्तों? सत्ताईस फरवरी। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। मार्च 2020 में अनुभवी एथलेटिक्स कोच जोगिंदर सिंह सैनी का निधन हो गया। उन्हें किस वर्ष द्रोणाचार्य पुरस्कार मिला था? जोगिंदर सिंह सैनी को किस वर्ष द्रोणाचार्य पुरस्कार मिला था? तो इसका राइट आंसर होगा उन्नीस सौ संतानवे। उन्नीस सौ संतानवे में द्रोणाचार्य पुरस्कार मिला था। अगले प्रश्न पर चलते हैं। तस्लीम मीर और मानसी सिंह निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? तो इसका राइट आंसर होगा डी, बैडमिंटन। अगले प्रश्न पर चलते हैं दोस्तों। राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस कब मनाया जाता है? इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? सी, चार मार्च। अगले प्रश्न पर चलते हैं दोस्तों। बीसीसीआई की क्रिकेट सलाहकार समिति द्वारा किसे राष्ट्रीय चयन चैनल का अध्यक्ष नियुक्त किया है? चयन पैनल का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। तो किसका होगा दोस्तों? सुनील गावस्कर को। सी ऑप्शन सही है। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। निम्न में से कौन सा यूरोपीय देश सार्वजनिक परिवहन को निःशुल्क बनाने वाला दुनिया का पहला देश बना है? यूरोपीय देश सार्वजनिक परिवहन को निःशुल्क बनाने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा बना है दोस्तों? इसका राइट आंसर है डी। इसका राइट आंसर लक्ज़मबर्ग। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश ने मार्च 2020 में स्टूडेंट हेल्थ कार्ड योजना शुरू की? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? जम्मू कश्मीर ने शुरू की। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं दोस्तों। किसे प्यूमा का नया ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? इसका राइट आंसर दीपिका पादुकोण को। दीपिका पादुकोण को। सॉरी दोस्तों सॉरी दोस्तों, प्रश्न सेवेंटी वन, किसे प्यूमा का नया ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? सॉरी, इसका दीपिका पादुकोण न होके करीना कपूर होगा, अर्थात डी ऑप्शन करेक्ट है। अगले प्रश्न चलते हैं। नए कोरोना वायरस कोविड नाइन्टीन से निपटने के लिए आवश्यक दवाओं और अन्य सामान के निर्माण और वितरण करने वाले कंपनियों को 200 मिलियन अमेरिकी डॉलर प्रदान करेगा। इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा एशियाई विकास बैंक। अगले प्रश्न पर चलते हैं। जनगणना भारत 2021 को कितने चरणों में पूर्ण की जाएगी? ये ऑप्शन इसका है दो, दो चरणों में पूर्ण की जाएगी। अगले प्रश्न पर चलते हैं। Goods and service tax council ने 1 अप्रैल 2020 से मोबाइल फ़ोन पर जीएसटी दरों को कितने प्रतिशत तक बढ़ाने का फैसला किया? इसका राइट आंसर होगा, इसका राइट आंसर अट्ठारह, अट्ठारह प्रतिशत। अगले प्रश्न पर चलते हैं। मार्च 2020 में इम्तियाज खान का निधन हो गया, वह किस क्षेत्र से यानी कि अर्थात कहने का अर्थ है कि इम्तियाज खान किस क्षेत्र से संबंधित है थे? इसका राइट आंसर होगा अभिनेता थे इम्तियाज खान। अगले प्रश्न पर चलते हैं। किस पेमेंट बैंक ने मार्च 2020 में घोषणा की है कि वह अपने ग्राहकों के वीज़ा डेबिट कार्ड जारी करना शुरू करेगा?
इसका राइट आंसर होगा दोस्तों C Paytm payment bank limited. C option correct होगा। अगले प्रश्न पर चलते हैं। किस देश ने टोक्यो 2020 के आयोजकों को ओलंपिक लौ सौंप दिया? किस देश ने टोक्यो 2020 के आयोजकों को ओलंपिक लौ सौंप दिया? इसका राइट आंसर होगा यूनान। यूनान को लौ सौंपा है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। प्रश्न सेवेंटी एट, 2020 में केनी रॉजर्स का निधन हो गया, वो किस क्षेत्र से, यानी कि केनी रॉजर्स किस क्षेत्र से संबंधित हैं? इसका राइट आंसर होगा केनी रॉजर्स क्या थे? संगीतज्ञ थे। सेवेंटी नाइन, विश्व मौसम विज्ञान दिवस 2020 का विषय क्या है? तो जलवायु और जल इसका विषय है। विश्व मौसम विज्ञान दिवस का विषय जलवायु और जल है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। किस क्षेत्र में कोई कोविड नाइन्टीन महामारी संबंधी जानकारी के लिए एक वेबसाइट लॉन्च की है? इसका राइट आंसर होगा दोस्तों इनमें से कोई नहीं। एशिया आपदा प्रबंधक के, राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल, सार्क आपदा प्रबंधक है। सॉरी दोस्तों, इसका राइट आंसर होगा ए। सॉरी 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 दोस्तों, फिर से क्वेश्चन पढ़ते हैं। किसके क्षेत्र में कोई कोविड नाइन्टीन महामारी संबंधी जानकारी के लिए एक वेबसाइट लॉन्च की है? इसका राइट आंसर होगा सार्क आपदा प्रबंधक देश है। सार्क आपदा प्रबंधक देश। अगले प्रश्न पर चलते हैं। चुनाव आयोग ने 26 मार्च 2020 को होने वाले राज्यसभा चुनाव को टाल दिया। उच्च सदन में कितने सीटों को भरने के लिए चुनाव होना था? तो इसका राइट आंसर होगा डी, पचपन सीटों के लिए। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। महाराष्ट्र में नागपुर नगर निगम ने निम्न से किसके सहयोग से कोविड नाइन्टीन विकसित किया? तो इसका राइट आंसर होगा H L L Life Care, B option correct होगा। अगले प्रश्न पर चलते हैं। कौन सा राज्य कोरोना वायरस के प्रसार को रोकने के लिए कर्फ्यू लगाकर या कठोर उपाय करने वाला पहला राज्य बना है? इसका राइट आंसर बी होगा पंजाब। चौरासी, भारतीय cricket control board BCCI PM के केयर फंड में कितने करोड़ रुपए का योगदान देगा? इसका राइट आंसर फिफ्टी वन, अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। किस राज्य के शिक्षा विभाग ने लॉकडाउन के बाद छात्रों के लिए घर सीखने की प्रक्रिया शुरू करने का निर्णय लिया? इसका राइट आंसर होगा तमिलनाडु। सॉरी दोस्तों, तमिलनाडु ना होगा गुजरात। इसका राइट आंसर गुजरात होगा। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। निम्न में से किस एनजीओ ने लोगों के लिए हाथ धोने के लिए एक हैंड वॉशिंग पॉइंट स्थापित किया? इसका राइट कथा है। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने टीम इलेवन स्थापना की, जिसमें कोरोना वायरस फैलने से लड़ने के लिए कई अंतर्विभागीय समितियाँ हैं? तो इसका राइट आंसर उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश ने लॉन्च किया है टीम इलेवन। अगला प्रश्न प्रश्न अट्ठासी, केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर के नए मुख्य निर्वाचन अधिकारी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? जम्मू कश्मीर के नए मुख्य निर्वाचन अधिकारी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका राइट आंसर होगा हरिदेश कुमार, अर्थात सी ऑप्शन करेक्ट है। इसका राइट आंसर हरिदेश कुमार। अगले प्रश्न पर चलते हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय ने कोरोना वायरस के बारे में जांच के लिए जनता के लिए एक टोल फ्री नंबर जारी किए। तो उस नंबर कितने पॉइंट का नंबर है? दस पचहत्तर। क्या है? दस पचहत्तर, अर्थात बी ऑप्शन करेक्ट। भारत में राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर सोलह मार्च होगा। अगले प्रश्न पर चलते हैं। इनमें से कौन सा आपातीय गश्ती जहाज फरवरी 2020 में चेन्नई में औपचारिक रूप से लॉन्च किया गया? इसका राइट आंसर होगा वज्र। अगले प्रश्न पर चलते हैं। 2022 में विश्व खेल कहाँ आयोजित होना है? इसका राइट आंसर बर्मिंग। 2022 में विश्व खेल कहाँ आयोजित होने वाला है? बर्मिंघम में। अगला प्रश्न, 2020 में बसंत दास का निधन हो गया, किस क्षेत्र से संबंधित थे? बसंत दास किस किस क्षेत्र से संबंधित थे? तो बसंत दास एक राजनीतिज्ञ थे, राजनीति के क्षेत्र से संबंधित है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। 2020 में कौन सा देश अपराध करने वाले नाबालिगों की मौत की सजा नहीं देगा? तो उसका राइट आंसर सऊदी अरब। सऊदी अरब नाबालिगों को मौत की सजा नहीं देगा। अगला प्रश्न, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने जगत विद्या दिवेन योजना शुरू की है? जगन विद्या दे दिवेन योजना जो शुरू की है आंध्र प्रदेश ने शुरू किया, अर्थात इसका डी राइट आंसर होगा। अगले प्रश्न पर चलते हैं।
किस राज्य के मुख्यमंत्री ने अधिकारियों को कोविड नाइन्टीन से ठीक हो चुके प्रत्येक रोगी को 2000 प्रदान करने का निर्देश दिया है? इसका राइट आंसर क्या होगा? ए, अर्थात आंध्र प्रदेश। अगले प्रश्न पर चलते हैं। 2020 में सार्वजनिक उद्यम चयन बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इसका राइट आंसर राजीव कुमार। राजीव कुमार को सार्वजनिक उद्यम चयन बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। अगला प्रश्न, किसने पुष्टि की है कि आर्कटिक के ऊपर ओजोन परत में सबसे बड़ा छेद बंद हो गया है? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ए और बी दोनों, Copernicus climate change service, Copernicus atmosphere monitoring service, अर्थात इसका राइट आंसर डी। अगला प्रश्न पर चलते हैं दोस्तों। फिलिप एंडरसन का मार्च 2020 में निधन हो गया, उन्हें किस वर्ष नोबेल पुरस्कार मिला था? इसका राइट आंसर होगा बी 1977। अगला प्रश्न और लास्ट, आज का लास्ट क्वेश्चन, जो question हंड्रेड है, 2020 में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की एक सौ उनतीसवीं जयंती कब मनाई गई? चौदह अप्रैल, चौदह अप्रैल को मनाई गई। ये दोस्तों, ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अधिक से अधिक सब्सक्राइब कीजिए। Thanks, thanks for.